इंसानों का सपना देखना एक आम बात है। हमें हर रोज़ नए-नए तरह के सपने आते हैं, जिनमें से कुछ सपने अच्छे होते हैं तो कुछ सपने खराब। कुछ सपनों को बार-बार देखने की इच्छा हम रखते हैं तो वहीं कुछ सपने हम दोबारा से देखना भी नहीं चाहते। मानव जीवन में चल रहे इस सपनों के दौर में हमें कई संकेत मिलते हैं जो हमारे जीवन में शुभ अथवा अशुभ की स्थितियां पैदा करते हैं। ऐसा ही एक सपना कुछ लोगों को बार-बार आता है और वह सपना है सांप का। जी हाँ, अगर आप अक्सर अपने सपने में सांपों को देखते रहते हैं तो यह भी एक प्रकार का संकेत हो सकता है। नमस्कार दोस्तों, और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल the Daivik Guru पर। सांप और मानव का रिश्ता सृष्टि के प्रारंभ काल से ही रहा है। हिंदू धर्म शास्त्रों और पुराणों में सांप से जुड़ी अनेक कथाएं प्रचलित हैं। सांप को हिंदू शास्त्रों में पूजनीय माना गया है। यह भगवान शिव के गले का हार है और भगवान विष्णु की सैया। एक ओर जहां सांप को पूजनीय माना गया है, वहीं दूसरी ओर इससे जुड़े कई मिथक और शुभ अशुभ लक्षण भी प्रचलित हैं। सांप अगर साक्षात नजर आ जाए तो डर के मारे पसीने छूट जाते हैं। यहाँ तक कि सपने में भी अगर सांप दिख जाए तो व्यक्ति घबरा कर उठ बैठता है। दोस्तों, सांपों का सपने में दिखना एक, एक साधारण बात भी हो सकती है। इसके अलावा ये भविष्य में होने वाली किसी घटना की ओर इशारा भी करता है। इसलिए दोस्तों, इस वीडियो में जानते हैं कि आखिर सपने में सांप को दिखने का क्या अर्थ होता है। दोस्तों, सनातन धर्म के ग्रंथ स्वप्न शास्त्र के अनुसार अगर कभी भी जातकों को सपने में नाग या नागिन का जोड़ा दिखाई देता है तो यह एक अशुभ संकेत माना जाता है। मान्यता है कि यह सपना तभी आता है जब पूर्वजों की अपेक्षा की जाए। ऐसे में भूलकर भी कभी पूर्वजों के प्रति मन में गलत विचार नहीं लाने चाहिए और ना ही उनकी निंदा करनी चाहिए। ऐसा सपना जब भी आपको दिखाई दे तो उसी दिन आपको पूर्वजों के नाम से घर पर दीपक जलाना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति के sapne mein saamp उसके ऊपर हमला कर देता है तो यह भी एक अशुभ संकेत होता है। मान्यता है कि ऐसा सपना जीवन में आने वाले बड़े संकट की ओर इशारा करता है। वहीं अगर आपने कभी sapne mein saamp और नेवले की लड़ाई को देख लिया तो यह भी एक अशुभ संकेत माना जाता है। मान्यता के अनुसार ऐसा सपना जीवन में आने वाली कानूनी संकट की ओर इशारा करता है। दोस्तों, स्वप्न शास्त्र के अनुसार अगर कभी भी sapne mein saamp आपके ऊपर गिरता हुआ दिखाई दे तो यह भी एक अच्छा संकेत नहीं होता है।
मान्यता के अनुसार यह सपना आने वाले समय की किसी गंभीर बीमारी की ओर इशारा करता है। ऐसे में ज़रूरी है कि जब भी आप यह सपना देखें तो तुरंत ही भोलेनाथ को याद करें और ओम नमः शिवाय का इच्छा अनुसार जप करें। यह जप आप 11, 21, 51 और 101 बार कर सकते हैं। कहा जाता है कि ऐसा करने से आपके ऊपर आने वाला दुष्प्रभाव कम हो जाता है। दोस्तों, सपने में अगर आप किसी सांप को मारते हैं तो यह सपना भी शुभ माना जाता है, जिसका अर्थ होता है कि आप भविष्य में अपने दुश्मन पर विजय प्राप्त कर लेंगे और हो सकता है कि आने वाले समय में आपको कोई धन लाभ भी हो। अगर आपको लगातार sapne mein saamp के दांत दिखाई दे रहे हों और वह आपको काट रहे हों तो समझ जाएं कि आपको भी बहुत गंभीर बीमारी होने वाली है, जो सपने में नागराज आपको पहले ही बता रहे हैं। वहीं दोस्तों, अगर आपको सपने में बिल्कुल काला नाग दिखता है जिसकी आंखें बड़ी-बड़ी हों और वो आपको घूर रहा हो तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपके इष्ट देवता आपसे नाराज़ हैं। इसलिए दोस्तों, आपको अपने इष्ट देवता की पूजा शुरू कर देनी चाहिए और उनसे प्रार्थना करनी चाहिए। अगर दोस्तों सफ़ेद सांप आपको सपने में दिखाई दे तो आप उस सपने को सपना ना समझें। सफ़ेद सांप बहुत ही पवित्र इंसान को दिखाई देता है और इसके दिखने का मतलब होता है कि आपके पूर्वजों ने कहीं आपके नाम से कुछ धन गाड़ रखा है। अगर आपको सपने में काला नाग दिखाई देता है जो आपको काटने को आता है या आपका पीछा करता है तो समझ जाइए कि आपको काल सर्प दोष लगा हुआ है। इसकी शांति के लिए आपको पूजा करनी चाहिए और किसी ज्योतिषी से इसके बारे में बात करनी चाहिए, क्योंकि काल सर्प दोष आपके काम में रुकावट लेकर आता है और आपको बार-बार मुसीबतों में घेरे रखता है। दोस्तों, वहीं आपको सपने में अगर सांप शिवलिंग से लिपटा हुआ दिखाई दे तो इसका मतलब है कि आपको ध्यान में लीन होना चाहिए। ऐसे सपने उन्हें ही आते हैं जिनकी पूर्व जन्म में शिव जी को देखने की या पूजा करने की इच्छा रही हो। ध्यान लगाने से शिव जी को स्पष्ट देखा जा सकता है। सपने में शिवलिंग देखा है तो इसका अर्थ है कि आपको कि आपकी जीत होगी, परेशानियां मिटेंगी और धन भी बढ़ेगा। दोस्तों, कई बार sapne mein saamp का दिखाई देना इस ओर भी इशारा करता है कि आपकी कुंडली में काल सर्प दोष है। इसके लिए दोस्तों आप किसी विशेषज्ञ से इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं और दोस्तों इसके निवारण के लिए उनके द्वारा बताए गए कार्यों को कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ आज के हमारे वीडियो को करते हैं समाप्त। वीडियो में आप सभी अंत तक बने रहे उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।